हेलो दोस्तों, आज मैं आपके साथ सूजी के लड्डू की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बहुत कम सामान से तैयार हो जाती है और खाने में बेहद स्वादिष्ट होती है। इसमें टाइम भी बहुत कम लगता है। तो यहाँ पैन में मैंने लिया है दो बड़े चम्मच देसी घी और उसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स को मैंने यहाँ पर फ्राई कर लिया है। तो बचा हुआ जो देसी घी है उसमें मैंने दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल मिक्स किया है। आप चाहे तो इसे देसी घी से भी बना सकते हैं। तो सर्दी का टाइम है इसलिए मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है। तो यहाँ पर मैंने लिया डेढ़ कप बारीक वाली सूजी, और अगर आपके पास मोटी सूजी है तो उसे एक बार मिक्सी में ज़रूर चला लें। तो इसे हमें लो फ्लेम पे लगातार चलाते जाना है ताकि जो सूजी है वो नीचे ना लगे, क्योंकि जब वो नीचे लग जाती है एक तो उसका बहुत जल्दी कलर चेंज आता है और खाने में भी वो इतनी स्वादिष्ट नहीं लगेगी। तो देखिए यहाँ पर भूनते हुए मुझे तकरीबन छः सात मिनट हो गए हैं। तो मुझे इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं चाहिए। तो इस स्टेज पे यहाँ पर हमें चार या पाँच बड़े चम्मच दूध ऐड करना है। अगर आपके पास मलाई है तो यहाँ पर मलाई डाल सकते हैं, और साथ में मैंने एक कप चीनी डाली है। और जो मेरी वीडियो थी वो रुक गई थी तो मैं आपको वो दिखा नहीं पाई। और उसके बाद इसमें जो भी आपने ड्राई फ्रूट डालने हैं वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसे हमें तकरीबन तीन चार मिनट और चलाना है। बस हमें ध्यान ये रखना है, अगर हम दूध मिला रहे हैं तो बहुत ज़्यादा ना मिलाएं, ताकि अगर हम लड्डू बनाएंगे उसके तो वो हमें लगेगा कि हलवे जैसे लग रहे हैं, तो खाने में वो लड्डू वाला टेस्ट नहीं आएगा। अब इसे हम एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे। थोड़ा सा इसका वेट करेंगे ताकि ये हल्के गुनगुने हो जाएं। अब ये हल्के गुनगुने हो गए हैं तो अब इसके हम लड्डू बना लेंगे। अगर ये बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाएंगे तो इसके हम लड्डू नहीं बना पाएंगे। बस हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। लड्डू बनाना बहुत ही आसान है सूजी के। इसे हमें लो फ्लेम पे फ्राई करना है और लगातार चलाना है। और जब इसमें हम दूध ऐड करेंगे तो एकदम से बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है। स्टार्टिंग में दो तीन चम्मच दूध डालें। अगर हमें मिश्रण ड्राई लग रहा है तब एक दो चम्मच और ऐड करें। अगर हम ज़्यादा डाल देंगे दूध तो ये हलवे जैसे लगेंगे। तो बहुत आसानी से तैयार हो जाते हैं और बहुत टाइम भी नहीं लगता इन्हें बनाने में, और खाने में बेहद स्वादिष्ट लगते हैं। और ये बहुत कम सामान से तैयार हो जाते हैं। ना तो इसके लिए हमें चाशनी की ज़रूरत है, ना मावे की, ना ही मिल्क पाउडर की। घर के ही सामान से बहुत आसानी से सूजी के लड्डू बनाए जा सकते हैं। तो एक लड्डू मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, बहुत ही अच्छे बने हैं। ये देखिए कितनी आसानी से टूट रहे हैं। तो उम्मीद करती हूँ मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और जिन्होंने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपने कमेंट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। फिर मिलूँगी किसी नई रेसिपी के साथ।